हेलो स्टूडेंट्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। आज 13 APRIL 2024 का करंट अफेयर देखेंगे, जो राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए रामबाण रहने वाला है। राजस्थान राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जितने भी क्वेश्चन हैं लगभग 10 से 12 मिनट में हम सारे ही कवर करते हैं। तो आज 13 APRIL जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे हमें कवर करेंगे। पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारत और उज्बेकिस्तान के बीच कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू होगा? डस्ट लिक शुरू होगा, डस्ट लिक शुरू होने वाला है। उज्बेकिस्तान की राजधानी पूछे तो ताशकंद है। उज्बेकिस्तान की करेंसी पूछे तो उज्बेकिस्तानी सोम है, उज्बेकिस्तानी सोम है। तो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच डस्ट लीग शुरू होगा, D U S T L I K, Dustlik. राजधानी ताशकंद है और उज्बेकिस्तान की करेंसी उज्बेकिस्तानी सोम हो जाएगी। अगला देखते हैं, हाल ही में कहाँ पर पहली बार Swami Vivekananda under twenty football championship का उद्घाटन हुआ है? छत्तीसगढ़ में हुआ है। कहाँ पर हुआ है? छत्तीसगढ़ में हुआ है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है? विष्णुदेव साय है, विष्णुदेव साय है। छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ है? रायपुर यहाँ की राजधानी है। और छत्तीसगढ़ में जो एक शहर है, एक सिटी है, नया रायपुर। नया रायपुर का नाम अब अटल नगर है, ध्यान देना। नया रायपुर का नाम क्या है? अटल नगर नाम है, अटल नगर नाम है। हाल ही में जारी वैश्विक साइबर अपराध सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? इसमें भारत का 10वां स्थान रहा है। जो हाल ही में वैश्विक साइबर अपराध सूचकांक में भारत का स्थान 10वां रहा है। अगर पूछा जाए कि प्रथम स्थान किसका रहा है तो रूस का रहा है, रूस का प्रथम स्थान रहा है। दूसरा स्थान यूक्रेन का रहा है और तीसरा स्थान चीन का रहा है। तो प्रथम स्थान रूस, दूसरा स्थान यूक्रेन, तीसरा स्थान चीन और भारत का 10वां स्थान इसमें रहा है। हाल ही में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में किया जा रहा है। किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में किया जा रहा है। तो ध्यान रखना, किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया जा रहा है। अगला है कि हाल ही में राज्य निर्वाचन विभाग द्वारा 100% मतदान के लिए 7 से 14 APRIL 2024 तक किस अभियान को चलाया जा रहा है? रट लेना, एग्जाम में बनने वाला प्रश्न है। आओ बूथ चले अभियान, आओ बूथ चले अभियान। राजस्थान में लोकसभा चुनाव 19 APRIL व 26 APRIL को, 19 APRIL व 26 APRIL को दो चरणों में होंगे।
हाल ही में बठिंडा पंजाब में आयोजित 164वीं इंडियन ओपन प्रतियोगिता शॉटगन 2024 में राजस्थान के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? राजस्थान के महिपाल सिंह शेखावत ने स्वर्ण पदक जीता। राजस्थान की कौन है? महिपाल सिंह शेखावत हैं। मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना रट लेना, एग्जाम में प्रश्न बनेगा ही बनेगा। 18 से 35 वर्ष आयु वर्ग के श्रमिकों के लिए यह योजना शुरू करने की घोषणा। कितने वर्ग के? 18 से 35 वर्ग के होने चाहिए, जिसमें साठ रुपये से लेकर सौ रुपये तक मासिक प्रीमियम देना होगा। केवल साठ रुपये से सौ रुपये तक मासिक प्रीमियम लगेगा। राजस्थान सरकार द्वारा चार सौ रुपये प्रति माह प्रति व्यक्ति का प्रीमियम वहन किया जाएगा और जैसे ही साठ वर्ष की आयु पूर्ण हो जाती है उसके बाद में दो हज़ार रुपये की पेंशन शुरू हो जाएगी। मंथली दो हज़ार रुपये पेंशन शुरू हो जाएगी। तो ये अच्छी स्कीम है, ध्यान रखना। हाल ही में राजस्थान में मनरेगा के तहत अकुशल श्रमिकों की प्रतिदिन की मजदूरी दर 255 से बढ़ाकर कितनी निर्धारित की गई है? दो सौ छियासठ निर्धारित की गई है। 255 से बढ़ाकर दो सौ छियासठ निर्धारित कर दी गई है। 255 से दो सौ छियासठ। हाल ही में विप्रो के नए सीईओ व एमडी कौन बन गए? श्रीनिवास पल्लिया बन गए हैं। श्रीनिवास पल्लिया ये कौन बन गए हैं? विप्रो के नए सीईओ एमडी बन गए हैं। श्रीनिवास पल्लिया को थियरी डेलापोर्ट की जगह नियुक्त किया गया है। श्रीनिवास पल्लिया को थियरी डेलापोर्ट की जगह नियुक्त किया गया है। हाल ही में वेनेजुएला के दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जुआन विसेंट पेरेज मोरा का निधन हो जाने पर सबसे बुजुर्ग व्यक्ति कौन बन गए? ब्रिटेन के जॉन टिनिसवुड बन गए। ये प्रश्न तो आपके ढंग से रट गया होगा क्योंकि ये प्रश्न इंपोर्टेंट भी है, कई बार मैंने आपको रिपीट भी करवा दिया। तो अब कौन बन गए? ब्रिटेन के जॉन टिनिसवुड बन गए। साथ ही ये भी ध्यान रखना कि 2023 में साउथ अफ्रीका में रहने वाली दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला जोहाना माजीबुको का 128 साल की उम्र में निधन हुआ है। हाल ही में पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक कौन है? मीराबाई चानू है। एग्जाम में छपने वाला ये भी आपके प्रश्न है। मीराबाई चानू एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, रट लेना मीराबाई चानू। हाल ही में कौन पेरिस ओलंपिक में भारत की पहली महिला जूरी सदस्य बनी है? पेरिस ओलंपिक भारत की पहली महिला जूरी सदस्य बिल्किस मीर बनी है। बिल्किस मीर बनी है। जम्मू कश्मीर की बिल्किस मीर 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 तक पेरिस फ्रांस में होने वाले 33वें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय बन गई है।
वह जूरी सदस्य बनने वाली भारत की पहली महिला भी है। तो ये ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आपके लिए। अगला देखते हैं, हाल ही में आईपीएल में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए? विराट बन गए हैं। Virat the run machine Kohli, Virat Kohli बन गए हैं। आईपीएल में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले विराट कोहली बन गए हैं। हाल ही में सैम पित्रोदा द्वारा लिखित पुस्तक का विमोचन हुआ जिसका नाम है द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी नाम है। क्या नाम है? The idea of democracy. किसने लिखी है? सैम पित्रोदा द्वारा लिखी गई है। हाल ही में स्लोवाकिया के नए राष्ट्रपति कौन बन गए? यहाँ से जितने भी ये राष्ट्रपति हैं इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट ये सारे मैं आपको कवर कवर करवा रहा हूँ। स्लोवाकिया के बन गए हैं पीटर पेलेग्रिनी। कांगो देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी जुडिथ सुमिनवा तुलुका। हंगरी के नए राष्ट्रपति बने टॉमस सुल्योक। आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने साइमन हैरिस और फिनलैंड के राष्ट्रपति बने अलेक्जेंडर स्टब। कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री ओल्जास बेक्टेनोव। ये तो सारे आपको इंपोर्टेंट है, ध्यान रखने हैं। राजस्थान में ईडाणा माता का मंदिर कहाँ है? ईडाणा गांव सलूम्बर में ईडाणा माता का मंदिर है। इन्हें अग्नि वाली देवी के रूप में जानते हैं। ऐसे कहा जाता है ये जो देवी है अग्नि वाली देवी के रूप में जानी जाती है और महीने में लगभग तीन से चार बार इनके जो मंदिर है उसमें स्वतः ही अपने आप ही आग लग जाती है और माता की जो मूर्ति है उसके अलावा सब कुछ भस्म हो जाता है। तो ईडाणा माता का मंदिर अब हम बात करें सलूम्बर जिले में आ गया है। वर्तमान में जिला कौन सा लगता है आपसे पूछ ले तो ध्यान देना सलूम्बर जिला लगता है, वर्तमान में सलूम्बर जिला लगता है। और आज का जो आपका अंतिम प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए प्रश्न होने वाला है। हाल ही में छह बार की विश्व चैंपियन जो पेरिस ओलंपिक के लिए भारत के अभियान प्रमुख पद से हट गई है, एमसी मैरी कॉम हट गई है। ये छह बार की विश्व चैंपियन रह चुकी हैं, मुक्केबाजी में छह बार की ये चैंपियन रह चुकी हैं एमसी मैरी कॉम, जो अब पेरिस ओलंपिक जो होने वाला है इस साल उसमें भारत का जो अभियान प्रमुख पद है उससे ये हट गई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना आप। देखो इन्होंने क्या लिखा है, इन्होंने लिखा है कि भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष जो पीटी उषा है, ये भी ध्यान रखना, भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष कौन है? पीटी उषा है। पीटी उषा को लिखे पत्र में इन्होंने क्या लिखा कि देश सेवा गर्व की बात है, लेकिन खेद है मैं यह जिम्मेदारी नहीं उठा सकूंगी। तो ये आपको ध्यान रखना, ये जो अभियान का जो प्रमुख पद है इससे एमसी मैरी कॉम हट चुकी है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है, एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न है। और ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पूछे तो भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष वर्तमान में पीटी उषा है। तो ये आपको अच्छे से ढंग से ध्यान रखना है। तो आज आपकी क्लास हो गई, सत्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ले लिए, कुछ क्वेश्चन मैंने रिपीट भी करवा दिए ताकि पिछले भी आपके प्रश्न ढंग से अच्छे से याद रहें। क्विज रात को आठ बजे रोजाना DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर आपको मिलती रहेगी। रोजाना आपको क्विज वहां देनी है ताकि रोजाना का आपका रिवीजन भी वहां पर चलता रहे, रिवीजन भी आपके लगातार होता रहे। वीडियो को जितना हो सके शेयर कर देना है, नए हो सब्सक्राइब आप कर लेना। धन्यवाद।